यूं तो हर दिन किसी ना किसी देव को समर्पित है लेकिन अगर बात कर शनिवार की तो सब जानते हैं ये दिन शनी देव को समर्पित है दंडनायक शनी देव इनसे हर कोई डरता है क्योंकि नियाय की देव कहलाने वाले शनी ऐसे देव हैं जो चाहे तो रंग को भी राजा बनाते और अगर इनकी कुद्रिष्टी किसी पर पड़ गई तो राजा को रंग बनते हुए भी देव नहीं लगाते ऐसे में हर कोई इनकी वक्रिद्रिष्टी से बचना चाहता है और इनकी कृपा का पातर बनना चाहता है तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे शनी वार के दिन क्या नहीं करना चाहिए जिससे शनी देव आप से कभी रुष्ट ना हो दरसल कई बार हम शनी वार को कुछ ऐसी चीजों की खरिदारी या इस्तमाल कर लेते हैं जिससे अचानक ही सिर पर बोज बढ़ता है और जीवन में कलेश बढ़ने लगता है इसलिए शनी देव के प्रकोप से बचने के लिए ये जानना जरूरी है कि शनीवार को क्या करना ठीक होता है और क्या नहीं तो आईए जानते हैं सबसे पहले आपको बता दे कि शनीवार के दिन क्या नहीं खरिदना चाहिए पहली चीज है तेल शनिवार की दिन कभी भी तेल की खरीदारी नहीं करने चाहिए इस दिन तेल की खरीदारी घर में शारिरिक कश्ट और बिमारी आती है तो वहीं शनिवार को लोहा या फिर लोही की चीज़े खरीजने से शनिदेव नाराज होते हैं और इससे साड़ साती या ढईया का समय शुरू हो सकता है। जोतिश की अनुसार इस दिन कोईले की खरीदारी भी मना है। घर में इस दिन किसी भी प्रकार का इंधन नहीं लाना चाहिए। क्योंकि इससे बुरा समय शुरू हो जाता है। तो इस शनिवार को चमड़ा या चमड़े की कोई भी बनी हुई वस्तू जैसे जूते, बेल्ट, पर्स आधी नहीं खरीदनी चाहिए। ऐसा करने से आपकी सफलता में रुकावट आती है। इसके बाद आपको बता दे कि शनिवार के दिन जाड़ू खरीदने से घर में आर्थिक हानी होती है। और इस दिन काले तेल, नमक का खरीदना भी वर्जित किया गया है। माना जाता है कि इस दिन खरीदा गया नमक, घर में बिमार इला सकता है, इस से कर्ज भी बढ़ता है, तो चलिए आगे आपको बताते हैं कि इस दिन कि इन चीजों के सेवन से बचना चाहिए, जोतिश के अनुसार शनिवार के दिन दूद या दही का सेवन नहीं करना चाहिए अगर जरूरी हो तो इसमें हल्दी या गुड मिला लें, इसके अलावा इस दिन आम का चाहर खाने से बचें, दरसल कच्च आम खटा और कसैला होता है, और शनि कसैली चीजों के विरोधी हैं, इसके अलावा शनिवार के दिन चना, उडद और मूं के दाल खा सकते हैं, ले साथ ही इससे दुरघटना की आशंका बढ़ जाती है, कुंडली टीवी डिस्क से प्रिया शर्मा के रिपोर्ट इसी तरह की और भी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बैल आइकॉन दबाएं, अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं, तो वीडियो को लाइक और शेयर करें, साथ ही अपनी राए क कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं, धन्यवाद